आज इंटरनेशनल योग दिवस है और संगीत दिवस भी है। वैसे देखा जाए तो संगीत तो अपने आप में एक योग है, क्योंकि उस योग के बिना आप गा नहीं सकते। और अच्छा गाने के लिए आपको न केवल स्वरों को साधना पड़ता है, सबसे पहले अपने सेहत को ठीक रखना पड़ता है। सेहत ठीक नहीं होगी तो नहीं हो सकता है काम। रोज रियाज के अलावा अपनी सेहत को ठीक रखना, उसके लिए प्राणायाम करना, उसके लिए योग के स्ट्रेचेस करना, वॉकिंग करना, ये हमने अपने गुरुजनों से सीखा। क्योंकि पहले ज़माने में तो वे भी मलखम्ब करते थे, व्यायाम करते थे, स्विमिंग होती थी, जिससे कि क्योंकि गाने के लिए ताकत लगती है। स्पेशली Classical Music जब हम गाते हैं तो उसके जो भाव के अलावा उसकी जो उसको व्यक्त करने के लिए आपके पास जो साधन चाहिए वो आपका शरीर है, स्पेशली वोकलिस्ट के लिए। तो I am sure यहाँ पर मौजूद हैं काफ़ी सारे स्टूडेंट्स भी हैं यहाँ पर, तो इन बातों पर जब हम ज़्यादा ध्यान देते हैं तो हम देखेंगे कि हमारा अपना, अगर आप वादन करते हैं तो उसमें आपको बढ़ोतरी दिखेगी, अगर आप गाना गाते हैं तो उसमें भी आपको एकदम दिखेगा कि अरे भाई क्या बढ़िया है। अब जैसे आप यहाँ पर हारमोनियम कर रहे हैं, क्या पॉसिबल है कि आप रोज़ इस तरह से 3-3 4-4 घंटे बैठे हैं और आपको बैक की प्रॉब्लम ना हो, शोल्डर्स की प्रॉब्लम ना हो? हो सकता है, इनको भी करना पड़ता है, तबले के लिए करना पड़ता है, इनको गाने के लिए करना पड़ता है, हर एक कला को करने के लिए। तो इस सोच के साथ थोड़ा सा हम आगे जाएं तो बहुत अच्छा होगा। विशेष रूप में इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि आज उसी उपलक्ष्य पे ये कार्यक्रम आयोजित किया गया है। तो उपस्थित सभागार में सभी गुणीजन को मैं नमन करती हूँ, हमारे सभी अध्यापकगण, स्वाति जी, मेरी प्यारी स्वाति जी ने बहुत प्यार से मुझे बुलाया, बहुत छोटे नोटिस पे हुआ, पर हमने कहा कि समय है तो किया जाए। और प्यारे छात्रों, तो हम आज कार्यक्रम तो नहीं है, पर मैंने कहा कि इसी मौके पे आपको कुछ, जो आज मैं फ्लाइट में बैठी थी तो मैं सोच रही थी कि क्या बोला जाए और क्या गाया जाए। मुझे लगता है बहुत छोटी छोटी बातें हैं जो कि बहुत ध्यान में रखने की हैं। आप तो जानते ही हैं मैं कहाँ से आती हूँ, मैं आती हूँ ग्वालियर। ग्वालियर के बारे में रोता है तो वो सुर में रोता है।
उस प्रकार की ऐसी भूमि को बनाने में वहाँ का पेट्रोनेज बहुत बहुत मुझे ज़रूर बताना चाहिए, क्योंकि आज लोकाश्रय है, पहले राजाश्रय था और कोई भी कला बिना आश्रय की नहीं पल सकती। तो राजा मानसिंह तोमर जो कि 1486 टू 1516 और उसके बाद सिंधिया परिवार की वजह से, उनके जो आश्रय की वजह से क्लासिकल दुनिया में जो ध्रुपद गायकी से Khayal गायकी का जो ट्रांजिशन हुआ, और ये बहुत समझना ज़रूरी है क्योंकि पहले जो गायकी पॉपुलर थी और जो सभी लोग गाते थे वो प्रबंध गायन और उसके बाद ध्रुपद शैली थी। ध्रुपद से जो Khayal का जो दौर आया, Khayal भी बहुत अरसे तक बहुत लोगों ने कोशिश की उसको ये करने की, ऐसा नहीं है कि पहले ग्वालियर से पहले नहीं था, परंतु उसको पॉपुलर बनाया, उसमें ऐसी तासीर पैदा की कि वो आज भी अगर हम क्लासिकल मौसीकी की बात करते हैं तो Khayal गायकी उसकी एक, जिसे कहते हैं it is the king. तो ये थोड़ा देखने का है कि जो Khayal है ध्रुपद का एक बच्चे के ही रूप में हम देखते हैं, जिसका मतलब है कि जिस तरह से ध्रुपद में आवाज़ का रखाव है और जिस प्रकार से उसमें एक राग की प्योरिटी को देखते हैं, उसी प्रकार से Khayal में भी रखा जाना चाहिए। इसीलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि आजकल बहुत कुछ ऐसा मिल गया है कि ऐसे कभी Khayal और ठुमरी के भी उसमें एम्बलिशमेंट्स हम यूज़ कर लेते हैं और हमको लगता है वाह वाही लूट गई तो बहुत अच्छी बात है। नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि जब आप कोई शास्त्रोक्त कोई गायकी गा रहे हैं, जब आप कुछ क्लासिकल चीज़, वो तभी तक क्लासिकल है अगर आप उसमें उस चीज़ को रखें। अगर आप नहीं रखेंगे तो फिर तो आप लाइट म्यूज़िक गाइए, सेमी क्लासिकल गाइए। पर जब आप कोई शास्त्रयुक्त गायकी गा रहे हैं तो उस दायरे में रख के आपकी जो क्रिएटिविटी है उसी में आपकी महानता होनी चाहिए, ऐसे ऐसे मुझे लगता है।